जय माता दी। चंद्र की दशा में रोग। चंद्र मन का कारक है, चंद्र माता का कारक है। अगर चंद्र पीड़ित हो, नीच राशि में हो, चंद्र कमजोर हो, तो वैसे ही चंद्र बहुत ही तकलीफदायक होता है, क्योंकि मन का कारक है, वो मानसिक तनाव उत्पन्न करता है। और उस वैसे चंद्र की, पीड़ित चंद्र की अगर दशा आरंभ हो जाए तो ये मृत्यु तुल्य कष्ट देते हैं। वैसे चंद्र जल तत्व ग्रह है, यही कारण है कि वो कफ, सर्दी, जुकाम या मूत्र विकार, मानसिक रोग देता है। लेकिन विभिन्न स्थितियों में चंद्र अलग-अलग तरह से कष्ट दे सकता है। अगर चंद्र नीच का है या नीच राशि में बैठा है तो चंद्र आपको अग्नि भय देता है, आग से जलाने की क्षमता है उसमें। अर्थात आपको जगह-जगह ये हो सकता है कि जैसे खाना बनाते आप जल जाओ, कुछ काम करते हुए आप जल जाओ, ये संभावनाएं बढ़ जाती है। अगर चंद्र कमजोर है, पाप ग्रह से दृष्ट है, तो पानी से बचना चाहिए, क्योंकि वो डुबाने की क्षमता रखता है। पानी का डर रहता है, डूबने का डर होता है। चंद्र अगर शत्रु क्षेत्र में है तो जीवन में कलेश, कलह उत्पन्न होते हैं। अगर चंद्र नीच ग्रह के साथ है तो नेत्र रोग उत्पन्न हो सकता है। चंद्र अगर खुद नीच का बैठा है तो मानसिक रोग उत्पन्न होता है। चंद्रमा अगर पापी है और बली है तो पागलपन होने से कोई बचा नहीं सकता है। ये अक्सर देखा गया है, क्योंकि पापी चंद्रमा अगर बली हो तो बहुत दिक्कत देता है। चंद्रमा अगर छठे भाव में बैठा हो, छठा भाव जो कि रोग का भाव है, ऋण का भाव है, शत्रु का भाव है, तो मूत्र विकार होता है। चंद्रमा अगर अष्टम भाव में है तो जलोदर या जल भय होता है। तो चंद्रमा की दशा अच्छी नहीं होगी अगर चंद्रमा कमजोर हुआ, और ये सब रोग उत्पन्न हो सकते हैं चंद्र की दशा में। अगर चंद्र अस्त हुआ तो मानसिक तनाव या स्ट्रेस की परेशानी आपको हमेशा रहेगी। ऐसे परिस्थिति में अगर चंद्र कमजोर है लेकिन कारक है तो उसको बल देना अति आवश्यक हो जाता है, क्योंकि वो मन का कारक है।
बल देने के लिए हमने कई उपाय पहले भी आपको बताए हुए हैं। चंद्र को बल देने के लिए चंद्र के मंत्रों का जाप किया जा सकता है, शिव जी की उपासना, शिव जी की पूजा की जा सकती है, सफ़ेद वस्त्रों को धारण किया जा सकता है। लेकिन अगर चंद्र पापी है, अकारक है कुंडली में, तो कभी भी सफ़ेद कलर नहीं पहनना चाहिए। हाँ, आप उनको प्रसन्न करें, उनके मंत्रों का जाप अवश्य करें, लेकिन उनका कलर कभी ना पहने। दो मुखी रुद्राक्ष धारण किया जा सकता है अगर चंद्र से तकलीफ आपको होती हो तो। वैसे तो अगर चंद्र कमजोर है तो कई लोग मोती धारण करते हैं, लेकिन चंद्र अगर पापी है, पीड़ित है और अकारक है तो कभी मोती ना पहने, ये आपको तकलीफ बढ़ा देंगे। ये विभिन्न उपाय करना अति आवश्यक हो जाता है अगर चंद्र पीड़ित है। अगर चंद्र किसी पाप ग्रह से पीड़ित है तो उस पाप ग्रह को कमजोर करना आवश्यक हो जाता है, उनका दान करना पड़ेगा। तो आप अपनी कुंडली को देख करके, चंद्र की अवस्था को देख करके ही उनका उपाय करें जब चंद्र की दशा चल रही हो तो, अन्यथा ये आपको उल्टा और तकलीफ बढ़ा सकता है। जय माता दी।